हेलो दोस्तों, मैं हूं पंडित युगवीर जैन। हमारे आज के इस वीडियो में हम लोगों ने मुजफ्फर हुसैन जी का नंबर लिया है। कुछ महीने पहले इनका नंबर इन्होंने कमेंट किया था। पाइकर वेस्ट बंगाल से इनका कमेंट आया था। तो मुजफ्फर भाई, आपका जो बर्थ चार्ट है ये कर्क लग्न का बर्थ चार्ट है। कर्क लग्न वाले लोग बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, दयालु होते हैं, हेल्पिंग नेचर के होते हैं। इनकी सबसे बड़ी अगर वीकनेस कुछ होती है तो वो यही होती है उनके इमोशंस। उनके इमोशंस इनकी सबसे बड़ी कमजोरी होती है कर्क लग्न वालों की। लेकिन दिल के बहुत अच्छे होते हैं, लोगों की मदद करते हैं। कई बार तो लोग बुरा करते हैं फिर भी पैसा खा जाते हैं, फिर भी दोबारा मदद करने के लिए ये लोग तैयार रहते हैं। अब देखिए मुजफ्फर भाई, कई बार ये लेकिन ये लोग अपने आप को कंप्लीट महसूस नहीं कर पाते हैं आज की स्वार्थी दुनिया में, क्योंकि होता क्या है, ये लोगों के साथ बहुत ज़्यादा हर वक्त इमोशनली जुड़ते हैं, इमोशनली हर काम करते हैं। और दूसरे लग्न वाले जो होते हैं और जनरल आज का जो एनवायरनमेंट है, तो लोग प्रैक्टिकली हर सर्कमस्टांस हर सिचुएशन को लेते हैं। तो ये लोग कई बार अपने आप को यूज़ किया हुआ महसूस करेंगे, ठगा हुआ सा महसूस करेंगे कर्क लग्न वाले। इन्हें ऐसा लगेगा कि बस चाहे दोस्त हो, परिवार हो, जैसे इनका बस यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हर चीज़ों को एक इमोशनल नज़रिए से देखते हैं। ये, ये बहुत ज़्यादा इमोशनल होकर हर काम करते हैं। और दूसरे और प्रॉब्लम ये है कि दूसरे सब लोग इनके जैसे नहीं होते, ना इनके तरह सोचते हैं, ना इनके तरह हर काम इमोशनली होकर करते हैं। तो प्रैक्टिकलनेस से ज़्यादा इमोशंस हावी होना दुख का सबसे बड़ा कारण होता है। लोगों के लिए करना और बदले में रिटर्न में उतने अच्छे से वो जो एक्सपेक्ट करते हैं वो ना मिलना सबसे बड़ी दुख की वजह बनता है कर्क लग्न वालों के लिए। अब देखिए मुजफ्फर भाई, जिन भी कर्क लग्न वालों की प्रॉब्लम हो उन्हें इस चीज़ पे ओवरकम करना चाहिए। समझोगे तो दो मिनट में खुद खुद ही समझा के अपनी लाइफ बदलनी पड़ेगी, और अगर नहीं समझोगे तो पूरी ज़िंदगी भी कोई आपको समझाएगा आप बदलने वाले नहीं हो, कोई नहीं बदलने वाला है। अगर हम किसी चीज़ को, मैं खुद हूँ, अगर किसी चीज़ को एक्सेप्ट करूँगा, चेंज करने की कोशिश करूँगा, तो शायद दो मिनट में बदलाव आना चालू हो जाएगा। लेकिन अगर मैं नहीं चाहूँगा, नहीं मैं उसके लिए कोशिश करूँगा प्रॉपरली, तो फिर कोई भी ताकत मुझे बदल नहीं सकती, पूरी लाइफ में ऐसा ही रहूँगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे क्या है, अब कर्क लग्न में लग्न का जो मालिक है ये देखिए काफ़ी थोड़ी अलग कुंडली है, क्योंकि पांच पांच ग्रह आठवें भाव में खड्डे के स्थान में बैठे हैं, राहु केतु नीच के हैं। अब कुछ लोगों को सवाल उठेगा कि वृश्चिक में राहु नीच का होता है, दो राशियों में राहु नीच के होते हैं राहु केतु, ठीक है। धनु में भी राहु नीच का होता है और वृश्चिक में भी राहु नीच का होता है, केतु वृषभ में भी नीच का होता है और मिथुन में भी नीच का होता है, ठीक है। राहु केतु की नीच की दो राशि होती है, उच्च की दो दो राशियाँ होती है, ठीक है दोस्तों। तो प्रॉपरली इसके ऊपर आप लोग रिसर्च करिए, अध्ययन करिए, तो आप लोगों को ये चीज़ ज़रूर पता चलेगी। सिर्फ अगर आपने कोई एक जनरल एक उच्च नीच का कोठा पढ़ लिया है, उसमें दोनों राशियाँ नहीं लिखी है, तो किसी भी जजमेंट पर मत पहुँचिए। आप पहले उस पर प्रॉपर पूरी रिसर्च करिए, पूरी जानकारी हासिल करिए। ज्योतिष मतांतर का सब्जेक्ट है, सबके अलग अलग ओपिनियंस है। जब सब कंप्लीट उस उन सब चीज़ों पर रिसर्च करोगे तो ही सही जवाब मिलेंगे।
देखिए अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, देखिए इन्होंने, देखिए मुजफ्फर भाई आपने पाइकर वेस्ट बंगाल से हमें कांटेक्ट किया है, आपने देखिए पर्टिकुलर यहाँ पे कोई क्वेश्चन लिखा नहीं है। देखिए लग्न का जो तो जनरल मैं आपको बता देता हूँ, देखिए ये कुंडली थोड़ी चिंता वाली, स्ट्रगल वाली, परेशानी वाली बता रही है। लग्न का जो मालिक चंद्रमा है वो अस्त का है, अमावस्या के नज़दीक का जन्म होने पर अस्त का चंद्रमा होता है। यहाँ पर चंद्रमा अस्त का होकर शनि के साथ विषयोग भी बना रहा है, मंगल के साथ ये चंद्रमा लक्ष्मी योग भी बना रहा है। यहाँ पे शनि चंद्र का विषयोग भी हो रहा है, सूर्य शनि का पितृदोष भी हो रहा है, यहाँ पे कई सारे योग हो रहे हैं, सूर्य बुध का बुधादित्य योग भी हो रहा है, सूर्य शनि का संघर्ष योग भी हो रहा है, ठीक है, और मंगल सूर्य का अंगारक योग भी हो रहा है। कुछ लोग इस अंगारक योग को अच्छा भी बताते हैं, अच्छा होता भी है क्योंकि ये मित्र होते हैं। इन सब सब्जेक्ट्स पर एक एक वीडियो बन सकता है, छोटा छोटा बड़ा बड़ा, सब टॉपिक के हिसाब से जितने कॉन्सेप्ट्स हम उसमें कवर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए एक तो लग्नेश कर्क लग्न में चंद्रमा का आठवें भाव में जाना एक थोड़ी डिप्रेशन वाली सिचुएशन बताता है, अच्छी नहीं होती है। उसमें भी शनि का यहाँ पे आना अच्छी बात नहीं है। विषयोग आठवें घर में हुआ, लग्नेश चंद्र यहाँ पे बहुत अस्त का भी है पहले से ही, चंद्र के लिए ये सारे पॉइंट्स नेगेटिव, ये सारे पॉइंट नेगेटिव हो रहे हैं। और वापस व्ययेश बुध के साथ भी है, ये अष्टमेश के साथ है, व्ययेश बुध के साथ है, शत्रु है वो भी चंद्रमा का, तो ये अच्छी बात नहीं है। वहाँ पे देखिए कर्मेश भी खड्डे में गया है, आपका धनेश भी खड्डे में गया है, शत्रु के घर में है दोनों, सूर्य भी शत्रु के घर में है, शनि यहाँ पर स्वग्रही जरूर हो रहा है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, काफ़ी सारे शत्रु ग्रह है शनि के साथ भी। शनि भी देखिए मंगल से पीड़ित है, सूर्य से पीड़ित है, चंद्रमा के विषयोग के प्रभाव से पीड़ित है। तो देखिए वो सब वहाँ पे एक बहुत ही एक खिचड़ी हो रही है, तो वहाँ पे कोई भी एक अच्छा फल, क्लियर फल दिख नहीं रहा है। बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें यहाँ पर कंबाइन हो चुकी है। तो देखिए अगर अच्छा फल, अकेला शनि भी वहाँ स्वग्रही होता तो अच्छा फल देता, लेकिन शत्रु प्लैनेट्स के होने के कारण वहाँ पे अशुभ योगों को बनाने के कारण वहाँ पे वो नेगेटिव, उस उन अशुभ योगों के कारण वो नेगेटिव रिजल्ट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और एट्थ हाउस होता है स्ट्रगल का, अच्छी बातें भी होती है, पत्नी का धन होता है, ससुराल होता है, आयुष्य होता है, अच्छी बातें भी होती है इसमें। लेकिन जब ऐसे नकारात्मक योगों के साथ कोई अगर आता है तो यहाँ पे स्ट्रगल योग बहुत स्ट्रांग हो जाता है। तो देखिए काफ़ी आपकी लाइफ स्ट्रगल वाली बता रहा है। और जब पांच पांच ग्रह ऐसे आए हैं, बाकी के दो ग्रह राहु केतु जैसे ग्रह आपके जब नीच के हैं, जब सात सात ग्रह इस तरीके से अलग अलग किसी न किसी पीएन के प्रकार से अलग अलग प्रकार से जब वो पीड़ित हो रहे हैं, तब आप सोचिए कि जब भी दशा दशा दशाएं आएंगी तो मेजोरिटी एक के बाद एक स्ट्रगल वाला प्लानेट ही आएगा। अंतरदशा जब आएगी, चलो सूर्य आया, चंद्र आया, मंगल आया, सब अंतरदशाएं भी स्ट्रगल वाली आएगी, प्रत्यंतर दशाएं भी ऐसी आएगी, गोचर भी आएगा, तो जब प्लानिट कुंडली में खराब है तो अच्छे प्लानिट इतना अच्छा रिजल्ट दे नहीं पाएंगे, और खराब गोचर आएगा तो यहाँ पे प्लानिट खराब है तो वहाँ पे स्ट्रगल क्रिएट करेगा। तो देखिए ये ऐसी जब कुंडली है तो यहाँ पे एक चीज़ तो पता चल रही है, स्ट्रगल बताता है, हेल्थ के इश्यूज बताता है, मानसिक तनाव बताता है, family issues, financial issues, career problem, कई तरह के प्रॉब्लम्स यहाँ पे हमको ये बता रहा है। अब देखिए कितने कितने ग्रहों का अलग अलग हम अलग अलग कितना उपाय करेंगे। देखिए यहाँ पे राहु केतु का उपाय करना होगा हमें, शनि चंद्र का उपाय करना होगा। देखिए और यहाँ पे इतने सारे अशुभ योगों की वजह से हमें यहाँ पे एक चीज़ समझनी होगी कि कुछ कॉमन स्ट्रॉन्ग साधना करनी चाहिए आपको। नहीं तो क्या सब सात ग्रहों के आपको सात बीज मंत्र देते हुए सात ग्रहों के अलग अलग वार के फास्टिंग दिया जाए, क्या किया जाए, बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, स्ट्रगल है, मानसिक परेशानी जो बता रहा है। तो देखिए इसमें कुछ आसान तरीका अपनाइए, एक महामृत्युंजय की आप साधना कर लीजिए, क्योंकि शिव जी के आगे देखिए राहु केतु भी शांत पड़ेंगे, शनि चंद्र का विषयोग भी शांत पड़ेगा। एक हनुमान चालीसा की आराधना की करिए, शनि मंगल जैसे ग्रह आठवें घर में है, दुर्घटना है, ये सब कुछ चीज़ें आठवें घर को भी खराब कर रही है। एक हनुमान चालीसा और एक महामृत्युंजय मंत्र, ये दो चीज़ों की आराधना ही करिए। आराधना कैसे करेंगे? रोज एक नियम बना लीजिए, हनुमान चालीसा ग्यारह बार पढ़ना है, रोज एक नियम बना लीजिए, कम से कम शिव जी के मंदिर जाइए और वहाँ पे पाँच माला ग्यारह माला, या आपके पास टाइम नहीं एक ही माला बड़ा होता है मृत्युंजय मंत्र, मृत्युंजय मंत्र की कम से कम एक माला शिव जी के मंदिर में डेली गिन के आना है, जल चढ़ा के आना है। कुछ ऐसी साधनाएं बना लो ताकि पाँच साल दस साल कंसिस्टेंटली कंटिन्यूसली आप ऐसे उपाय करते रहे तो इससे आपका जीवन कुछ बेहतर बन सकता है। ठीक है। और अभी दशा भी आपकी बुध की चल रही है। बुध अगेन क्या कर रहा है, विपरीत राजयोग में तो बैठा है, लेकिन वो विपरीत राजयोग का फल दे नहीं पाएगा, क्योंकि वो सिर्फ खड्डे के प्लैनेट्स के साथ नहीं बैठा है, वहाँ पे अच्छे प्लैनेट्स भी आ गए हैं, तो वो विपरीत राजयोग भी प्रॉपर फल नहीं दे पाएगा, वो भी भंग हो चुका है। और कर्क लग्न में बुध कोई कारक ग्रह तो होता नहीं है, तीसरे और बारहवें भाव का स्वामी होता है, ठीक है, लग्नेश का शत्रु होता है, तो ये बुध भी यहाँ पे इतना अच्छा फल देने वाला नहीं है। सबसे अच्छी बात क्या है इस कुंडली में, शुक्र उच्च का है भाग्य भाव में, ये एक पॉइंट अच्छा है। तो थोड़ा बहुत जो है, क्योंकि अब देखिए ये चौथे भाव का भी स्वामी होता है, ग्यारहवें लाभ भाव का भी स्वामी होता है इस कुंडली में। कर्क लग्न की कुंडली में शुक्र बाधकेश ग्रह भी होता है, यानी वो उच्च का होने पर भी उसकी दशा अंतर्दशाओं में बहुत फास्ट जो रिजल्ट्स आने चाहिए वो नहीं आते हैं। या तो वो पावरफुल है, अगर पावरफुल ना होता तो उसकी दशा खाली ठीक है, इंसान ने खाया पिया, एक अच्छे से थोड़ा लाइफ को आगे बढ़ा दिया, पर वो बाधा ये ला ला कर मतलब इंसान को कुछ बहुत बड़ा करने नहीं देता है। बाधकेश होता है कर्क लग्न में शुक्र। बाधकेश प्लैनेट्स के ऊपर भी हम लोग एक वीडियो आप लोगों के लिए लाएंगे, बहुत अच्छा सब्जेक्ट है, समझने जैसा है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों देखिए इसमें क्या है अब इस कुंडली में, लेकिन फिर भी ये जो शुक्र है आपको प्रॉपर्टी के मामले में लकी बनाएगा, इनकम के मामले में वैसे भी लाभ भाव में केतु नीच का है, तो यहाँ पे उच्च का शुक्र थोड़ा बहुत मैदान संभालेगा, आपकी जो इनकम होगी वो शुक्र के कारण होगी। तो ये इस तरीके से थोड़ी बहुत कुंडली को संभाल रहा है, नेगेटिविटियों से आपके थोड़ा बहुत वो एक बैकअप दे रहा है, सपोर्ट कर रहा है, मदद कर रहा है। बाकी देखिए चार्ट काफ़ी स्ट्रगल वाला है, इसलिए आपका अगर आपने प्रॉपर क्वेश्चन किए होते तो शायद हम लोगों को और भी हेल्प मिलती।
कि हम जो नेगेटिव देख रहे हैं उसमें से आप किन किन चीज़ों को आप ज़्यादा, किन किन चीज़ों से आप ज़्यादा परेशान हैं। पर लोग, कई लोग क्या है, खाली कमेंट कर देते हैं, क्वेश्चन भी नहीं लिखते। क्वेश्चंस लिखने चाहिए ताकि पता चलता है कि हम जो देख रहे हैं वो कितना परसेंट तक हमको भी पता चलता है कि हाँ हम सही जा रहे हैं चार्ट की, चार्ट वाइज। नवमांश कुंडली भी देखें तो देखिए यहाँ पे एक बात अच्छी है, शुक्र अच्छा है आपका, नवमांश कुंडली में भी तुला का है, ठीक है, और मंगल उच्च का है आपकी नवमांश कुंडली में, शनि स्वग्रही है, ठीक है मुजफ्फर भाई। बाकी देखिए, पर देखिए कुंडली की जो हालत है उसके बाद बस ये इतना ही है कि जैसे आपके मंगल की है या तो फिर ये अपने शुक्र की है, ये दशाओं में आप कुछ फ़ायदा तो कर पाएंगे, लेकिन कुछ बहुत बड़ा अचीवमेंट करने के लिए आपको उपाय करने होंगे, नहीं तो ये बाधाएं आपको परेशान करेगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। आप लोग का काफ़ी प्यार मिल रहा है, आप लोग ऐसे व्यूज़ लाइक्स आते रहे, आप लोग अपने ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, तो हम लोग आपके लिए ऐसे ही कुछ अच्छे अच्छे कंटेंट, फ्री कंटेंट लेके आते रहेंगे आप लोगों के लिए। चलिए दोस्तों, धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।